साम जो गाइड़न्स काउंसिलर है उस पर दो लड़कियों के रेव का इलजाम है इसी की इन्वेस्टेशन स्टार्ट होती है और इसके पीछे बहुत सारे राज है हेलो फ्रेंट्स आज के हमारे मुवी वाइल तिंग्स ये 1998 की एक थ्रिलर मुवी है अगर आपको मुवी में ट्रिस्ट एंट टरंस पसन है तो ये मुवी आपको बहुत पसन आएगी अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीस लाइक और कमेंट जरू कर दीचेग मुवी स्टार्ड होती है और हमें स्कूल दिखाया जाता है जिसमें हमारा मेन कैरेक्टर जिसका नाम है सैम एक गाइडन्स काउंसिलर था आज स्कूल में डिडिक्टिवरे और उसके पार्टनर आई हुई है सेक्स रिलेटेड जो भी क्राइम से इसे लेकर इनसे वो बात करने वाले थे रही ने सब कुछ बताना स्टार्ट करता है तब इस स्टूडन्ट में से एक सुजी नाम की लड़की उठके वो उसे गालिया देकर वहाँ से चली जाती है बाद में रही की पार्टनर उससे को भी काम दिया था एक दिन सेल करकर ये वापस आये तो केली ने सैम को अप्रोच किया केली सैम की एक स्टूडन्ट है और हमारे और एक मेन गारेक्टर केली पूछती है क्या विकेंज पर मैं आपकी कार वाश कर सकती हूँ वैसे तो कोई जरूरत नहीं थी पर फिर भी सैम हा कर देता है केली यहां सैम से फलर्ट करकर लिफ्ट भी मांग लेती है जब सैम ने केली को घर पर छोड़ दिया तो केली की मदर बाहर आई केली की मदर और सैम के कनवर्शेशन से में पता चलता है कि ये दोनों आलरेड़ी इंटिमेट हो चुके हैं वो से घर में बुला रही थी वह से जल्दी से चला जाता है वीकेंड आया और केली अपने फ्रेंड के साथ सैम की जिप वाश करने के लिए आये हुए थी इस ताइम सैम अपनी गर्फ्रेंड के साथ था यह दोनों एक दूसरे को देखकर बहुत जेलस हो गई थी कार वाश होने के बाद केली सैम स शॉट खतम हो गया नेक से इन में वो डिस्टब होकर कर से भागती हुए हम देख सकते हैं अगली दिन केली स्कूल नहीं की तो उसकी मदर बहुत ही वरीड थी उसने सैम को कॉल लगाया सैम कहता है मुझे इसके बारे में कुछ भी नहीं पता केली की मदर गहती है कभी कभी केली आज बहुत गुस्सा है उसकी मदर उसे पास आए और पूचा कि हुआ क्या है केली रोने लग गई कहती है मैं डाड को बहुत मिस्स करती हो केली की मदर उसे सहारा दे रही थी तो उसने कहा कि सैम ने मेरा रेप किया है इस पर मदर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गए उसे पुलिस टेशन लेकर आते है यहाँ बार डिटेक्टिव रे और उसकी पार्टनर थे इन्होंने सब को बाहर निकाल कर केली की वीडियो टेस्टिमोनी लिए केली कहती कि सैम ने मेरा रेप किया और फाइनली का कोई भी छोटी लड़की मुझे सैटिस्वाई नहीं कर सकती केली के जाने के बाद सब लोग ये टेव एनलाईज कर रहे थे रे की पार्टनर को लगता है केली जूट बोल रही है वहाँ बर एक प्रोस्टिक्यूटर भी था सैम की अल्रेडी इस टाउन में इमेज बहुत खराब है तो उसे वो दोशी मानते है इन्वेस्टियेशन स्टार्ट कर देते है सैम की स्कूल में आने के बाद उसे भी पता चल गया ये एक्चुर में चल कह रहा है उसका फ्रेंड उसे सब कुछ बता कर सब बाते कन्फरम करता है केली की मदर बहुत ही पावरफुल है तो कोई भी उसे जोट नहीं ठहराना जाता सैम वरीर था क्योंकि इस तरह की बात है हमेशा लोगों को याद रहती है इसके बाद वो एक अच्छे से लॉयर के पास आया उसका नाम है केनित केनित ने सैम से पूछा कि तुमने सचमुश कुछ किया है सैम कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है केनित ने का तो बहुरी करने के कोई भी जरूत नहीं है सैम की जो existing girlfriend थी उसे से मिलने के लिए एक होटेल में आया हुआ था उसकी गल्फरिंड के साथ उसके फादर विपयाए और उन्होंने सैम को धमकाया मेरी बेटी के आमने सामने दीखना भी मत वो उसकी पूरी लाइख बरबात करतेंगे एक बार से सैम जब रात में घर जा रहा था तो उसकी गाड़ी पीछा करते है उसने पीछे से उसे टकरा दिया जिससे उसकी गाड़ी पानी में चली गई या आदमी उसके पास आया और सैम को बहुत मारता है सैम ने भी उसे मार कर पीछा छोड़वा लिया हम नोटिस करते हैं कि आदमी केली की मदर का एक फ्रेंड था सैम अपने ही घर में बहुत जादा डर चुका था सैम ने केनेट को बुलवाया पर केनेट भी कहता है केली की मदर बहुत ही पावरफुल है हम एक्चुल में कुछ कर भी नहीं सकते हैं सैम ने घर पर लोन लिया था, पर केली की मदर बैंक के बोर्ड आप डारेक्टर्स में है, अब वो लोग उससे उसका घर भी छीन लेंगे, केनेत कहते हैं, तुम बहुत ही क्लीन हो, जब केली की फादर की डेथ होई थी, तो ड्रक्स करते हुए पकड़ी गई थी, और उसके खिलाफ तुम हो, जो एक लीन गाइडन्स ओफिसर है, जूरी है सब देखेगी और तुम्हें कुछ भी नहीं होगा, इसके बाद मेकसी में हम देखते हैं, सुजी ने पुलिस को बुलवाय हुआ था, यह रे पर गुसा तो है, पर उससे कुछ इंपॉर्डन बात करनी थी, यह उन्हें वॉक पर लेकर जाती है, उसने कहा, यह रे ने मेरा भी रेप किया था, इस सब बात से रे और उसकी कली के दोनों सप्राइस थे, वो उसे डिटेल पुछते हैं, पर सुजी डिस्टब थी, सुजी ने कहा कि साम ने मुझे कहा था, कोई भी छोटी लड़की, पड़ा, इसके बाद साम का लवार केनेट यह सुजी से क्वेशन बुछता है, सुजी ने भी कहा है कि साम ने उसका रेप किया था, इसी वज़े से क्वेशन बुछता है, सुजी कोई भी ट्रवल में आती थे, तो हमेशा साम उसकी मदद करता था, वो उसका एक अच्छा प्रेंड था, जब सुजी ट्रवस के लिए जेल में के, तो साम ने उसे कोई भी कॉन्टेक नहीं रखा, कैनेट सुजी से पूछता है, तुमारा जब रेप हुआ था, उसके एक महीने बाद जब तुम ट्रवल में आ गए थे, तुमने साम कोई बुलवाय था, अगर उसने गए दिया, इस साम ने कुछ भी नहीं किया, उसने केली का भी रेप नहीं किया है, केली और सुजी दुनों ब्लैर में शामिल थे, उने साम को सजा दिलवानी थे, केली साम के साथ इंटिमेट होना जाती थे, तो उसने मना कर दिया, इसी वज़े सो गुसा थी, सुजी का ज सब्सक्राइं के बाद सम्क्राइब真的 के गया मेरे फादर मेरे लिए चोड़कर गये थे qॉसे अब प्रेडे उसके रूम में केली थे यह सब कुछ केस के अदिना सेटल्मेंट इस अब कुछ इनका ही प्लैन था केली को पता था कि मदर के पाश बहुत ससारे पैसे हैं जब तक व आठरा साल को नहीं हो जाती है तब तो उसे नहीं मिलते हैं यह सब फिर उसने सैम के साथ प्लान किया था, यही पर सुजी भी आ जाते हैं, यह तीनों पहले से इन्वॉल्ट थे, सैम इने बॉन करता है कि हम दीनों को एक साथ नहीं दिखना चाहिए, थोड़ी दिनों के लिए वो अपना डिस्टंस मिंटेन करेंगे, हाज रादे दिनो फिर इंटिमेट हो जाते है, डिटेक्टिव रेक को इस केस में कुछ ना कुछ तो गड़बर लग रही थी, उसने फिर सैम के अकाउंट्स देखे, सैम को मिले हुए 8.5 मिलियन डॉलर्स, इनके तीन हिससे उसने किया थे, यह सब पैसे उसने आफशोर अकाउंट में डाल दिये थे, सैम ने फिगर आउट कर लिया, केली, सुजी और सैम इन तिनों ने मिलकर यह सब किया था, उसे पका अंदाजा है, यह चीज़े अब इतनी सिंपल नहीं रहेगी, नेक्सिन में रेक केली के पास गया, वो से गयता है, पैसों के तीन पार्ट अच्छे नहीं लग करने वाला, वो केली के प्यार में है, इन सब बातों के बाद सुजी डिस्टब हो गई थी, वो डारेकली के पास आई, उसे शान करने के लिए केली में सैम को कॉल लगाया, सैम उसे गयता है, सब कुछ ठीक हो जाएगा, पुलिस सिर्फ हम तिनों में प्रेशर बनाने की कु इस बात पर इन दोनों का जगड़ा हो गया, एक दूसरे को मारती है, वो मारने मारने में इंटिमेट हो जाती है, इस सब कुछ रे ने रेकॉर्ड कर लिया, अब वो अपने बॉस को यह सब चीज़े बता देता है, उसने क्वेशनिंग के लिए और डिटी सैम को भी बुला होगी ही, एक रात केली सुजी को बीज के पास लेकर आई, वहाँ पर सैम भी था, इन दोनों ने मिलकर सुजी को ट्रंग करती है, और सैम उसे मार डालता है, दोनों मिलकर बॉड़ी को व्रैप करकर इसका ठीकाना लगा देते हैं, एक दो दिनों बाद सुजी की ग्रैंड म मिल गया, उसके बास कहते हैं कि अब लड़ सुजी का ही होना चाहिए, वरना तुम बड़े ट्रवल में आ जाओ गया, रेक की पार्टनर ग्लोरिया को हमेशा से लगता था, कि सैम ने कुछ भी नहीं किया, वह आज रात उस पर नज़र रख रही थी, सैम है नोटिस करकर उ सुजी किसी और जगकर में थी, इसमें सैम का कोई भी हाथ नहीं है, रे आज रात केली का पीछा कर रहा था, उसने केली को अकिला देखा, तो उससे बात करने के लिए चला गया, रूम के अंदर क्या हुआ, यह हमें दिखाया नहीं जाता, कुछ बुलेट चलती है, जिसमे रे जखमी हो गया था, और केली की डेथ हो चुकी थी, रे से सब कुछ क्वेस्टेंस पूछे जाते है, कहता है, जब मैं उसके पास गया, तो उसने मुझे पर अटेक कर दिया, सेल प्रोटेक्शन के लिए मुझे उससे मारना पड़ा, कुछ साल पहले, रे ने और एक लड केली ने ही सुजी को मारा, अब केली की भी डेथ होके, तो एक केस क्लोज हो जाते है, इसके बाद सैम बीच पर मज़े कर रहा था, वो घर पर आता है, तो वहाम रे को भी देख सकते है, हमें पता चलता है, रे और सैम मिले हुए थे, ये सब इनका ही प्लान था, प्लान में कि बैंक को वायर करने में दो दिन लगने वाले है। क्यों नो उतने टाइम तर तु मेरे साथ बोट पर आओ, हम सेलिंग किये जाएंगे। रे को ज़रा शक गया और फिर भी इसके लिए हो मान जाता है। सेलिंग पर आने के बाद सैम रे को एक रोब टाइट करने के लिए बोलता है। रे इस पर था तो सैम ने बोट को टर्न किया, उसे नीजे गिरा दिया। उससे रखता है कि वो पानी में गिर गया, पर रे उपर ये था। इन दोनों में कड़ी फाइट चल रही थी, तभी रे को किसी ने एरो से मार दिया। सुजी अभी जिन्दा है और ये सुजी ही थी। सैम ने सुजी को मारने का सिर्फ पिटेंड किया था। ये दोनों फिर रे को पानी में डाल देते हैं। इस पूरे केस को लेकर रे की पार्टनर ग्लोरिया बहुत ही सस्पीशियस थी। ग्लोरिया फिर सुजी की ग्रैंड मदर के पास आए। उसने उससे पूछा क्या तुम रे के बारे में कुछ जानती हो। ग्रैंड मदर यह थी है, रे का कैरेक्टर बहुत ही खराब है। एक समर में उसकी यहाँ गल्फरेंड हुआ गरती थी। वो पनी गल्फरेंड को बहुत मारा करता था। उससी की गल्फरेंड को और एक लड़का लाइक करता था। उसने रे को समझाने की कोशिश की तो उन दोना में जगड़ा हो गया। रे ने उसे मार दिया और कहा सेल प्रोटेक्शन के लिए उसे उसे मार ना बड़ा। सुजी ने रे को मर्डर करता हुआ देख लिया था। सुजी कुछ बोले ना इसी वज़े से उसने उस पर ड्रग्स प्लान किये। उसे जेल में डाल दिया। अब हमें पता चला कि यह ही रिजन था सुजी रे को क्यों हेट करती थी। सैम और सुजी के बास अब बहुत सारे पैसे हैं तो सेलिबरेट करने के लिए यह ड्रिंग करते हैं। सैम सुजी को लेकर भी सस्पिशियस था कि उसे ड्रिंग में पॉईजन मिला कर मार डालेगी। सुजी कह दिये कि बोट चलाना मुझे नहीं आता, मैं तुम्हें कैसे मार सकती हो। सैम ने ड्रिंग किया तो सच मुझ इसमें पॉईजन था। सैम की मरने के पहले सुजी उसे कह दिये तुने बहुत सारी लड़कियों को धोका दिया है। अब इसका मेनिंग क्या था, यहामें फिर से ग्लोरिया और सुजी की ग्रैंड मदर की कन्वर्सेशन से पता चलेगा। सुजी की ग्रैंड मदर से ग्लोरिया को पता चला, सुजी उसकी एक्च्वल में ग्रैंड मदर नहीं है। सुजी की मदर शोर पर ही काम क्या करती थे, यही पर सैम छुट्टिया मनाने के लिए आया करता था, सुजी की मदर और सैम इन दोनों में रिलेशनशिप हुए, समर जब खतम हुआ तो सैम उसे धोका दे कर वहाँ से चला गया, सुजी की मदर तब प्रिइनेंट थे, सुजी क कि बोट सेल करने के लिए लेकर जा रहे थे। गुलोरिया गहती है, मुझे पता नहीं था कि सूजी भी सेल कर सकती थी। यानि अभी अभी सूजी ने सैम को मारा तो बोट अकीली लेकर जा सकती है। वहाँ स्टक नहीं रहे थे। सूजी के अंकल गहते हैं, क्यों हमेशा से बहुत स्मार्ट थी उसका IQ 200 से जादा है उसने जो भी ठान लिया इस सब कुछ वो कर सकती है इसके बाद सुजी ने इसा प्लान कैसे किया था कि हमें पता चलता है एक दिन के लिए बार में सैम के साथ थी इन दोनों ने ड्रक्स किये और ही इंटिमेट हो गए सुजी ने इन दोनों की फोटोज ले ली थे सुजी ने अपना प्लान एक्जग्यूट करने के लिए सैम को मजबूर किया सुजी को तो अल्रेड़ी पता था एक एक अच्छा पुलिस ओफिसर नहीं है उसने सैम से कहे कर उसे भी अपने प्लान में शामिल कर लिया रे हमेशा से एक बहुत ही घटी आदमी था वो जब केली से मिलने गया था तो केली ने उस पर कुछ भी हमला नहीं किया उसने डारेक्ली केली को मार दिया था अब मूवी के फाइनल सीन में हम केनेट और सुजी को एक साथ देखते है साम को लायर केनेट भी हमेशा सुजी के साथ मिलकर काम कर रहा था सुजी को अब सब कुछ पैसे मिल चुके है सब की नजरों में ओ डेड़ है तो अपनी लाइव फेसे और सही तरीगे से स्टार्ट कर सकती है इसी नोट पर हमुवें इंड हो जाती है और आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा